Hey guys, welcome back to my channel waste material craft में आप सभी का स्वागत है। तो आज waste material craft में क्या है, तो आज waste material craft में Wall hanging है। तो चलिए बनाते हैं Wall hanging. और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.
तो Wall hanging बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए कुछ बीड्स, कुछ डेकोरेशन पीस और पॉम पॉम, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है सुई और धागा। तो ये सारा हमें इकट्ठा कर लेना है और अभी हम बनाने चलते हैं अपने Wall hanging. उसके बाद हमें पॉम पॉम, एक डेकोरेशन पीस, थ्री बीड्स इस तरीके से हमें इंसर्ट करते हुए जाना है। उसके बाद येलो कलर का पॉम पॉम, फिर फाइव बीड्स, फिर ब्राउन कलर का पॉम पॉम। कुछ इसी तरीके से हमें तीन लेयर बनाना है। तीन लेयर में एक लेयर होगा आठ का, एक लेयर होगा सेवन का और एक लेयर होगा सिक्स का। तो जिस तरीके से आपको वीडियो में शो हो रहा है, अगर आप इस तरीके से बनाइएगा तो आपका wall hanging best out of best बनेगा। तो कुछ इस तरीके से हमें इंसर्ट करते हुए जाना है। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से हमें रेडी कर लेना है। ये हो गया सेवन लेयर्स वाला। इसी तरीके से बिल्कुल सेम प्रोसेस से सिक्स लेयर का और एट लेयर का भी बना लेना है। देखिए इसी तरीके से हमें बना लेना और कुछ एक्स्ट्रा थ्रेड धागा छोड़ देना है ताकि आगे हमें उसे बांधने के लिए काम आएगा। ये देखिए हमने तीनों लेयर बना के रेडी कर लिया है बिल्कुल इसी तरीके से। और ये वो Wall hanging है जो कि आपको मार्केट में बहुत ही हाई प्राइस में मिलेगा और ये हम घर पे ही बहुत ही इजी प्राइस में बना के रेडी कर लेंगे। तो है ना बेस्ट Wall hanging. तो कुछ इस तरीके से तीनों लेयर को इकट्ठा कर लेना है और उस तीनों थ्रेड को एक साथ में मिलाकर ये जो डेकोरेशन पीस है उसमें not tie कर देना है। आपको जिस तरीके से not tie करना आता हो आप उसी तरीके से not tie कर सकते हो। आप इसमें चाहो तो सुई की मदद से भी कर सकते हो या आप ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हो। ग्लू गन कोई भी फेविकॉल या कोई भी चीज़ से स्टिक तो हो जाएगा लेकिन वो बहुत आसानी तरीके से निकल जाएगा।
अगर आप not tie करते हो तो वो सालों साल तक तो ऐसे ही रहेगा, ना वो खुलेगा ना टूटेगा ना फूटेगा, कुछ भी नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके से हमने नॉट का टाई करके रेडी कर लिया है। अब ऊपर का हम प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। तो ऊपर प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए भी सेम प्रोसेस है, not tie कर लेना है सुई धागा की मदद से। उसके बाद फाइव बीड्स इंसर्ट करना है, उसके बाद येलो बीड्स, फिर टू बी येलो पॉपकॉर्न, फिर टू बीड्स, उसके बाद ब्राउन पॉपकॉर्न, उसके बाद ये हैंग करने के लिए डेकोरेशन पीस। कुछ इस तरीके से इसे भी not tie कर लेना है बिल्कुल टाइटली, ताकि खुले ना। ये हमारा Wall hanging बनके तैयार है। आपको कैसा लगा Wall hanging प्लीज़ कमेंट में बताना। अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.